Hello friends, welcome to Beena's kitchen. आज हम बनाने वाले हैं ऐसी soyabean ki sabji जिसे खाते ही आप उंगलियां चाटने लगेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और इसे बनाना बहुत आसान होता है। फ्रेंड्स, आप इसे रोटी, पराठे, पूड़ी के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी ये बहुत टेस्टी लगते हैं। फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमने सोयाबीन को अच्छी तरह से बॉईल कर लिया है, इसका पानी चेंज कर लिया है और अब हमने इस सोयाबीन को इस तरह से निकाल लिया है निचोड़ते हुए। तो चलिए अब यहाँ मसाला हम तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने आधा छोटा चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो चम्मच हमने धनिया पाउडर डाल लिया है। एक चम्मच हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसका पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। इस तरह से हम जब मसालों को पानी में डाल करके यूज़ करते हैं तो सब्ज़ी का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है और मसाले जो है बिल्कुल भी जलते नहीं हैं, अच्छी तरह से भून के तैयार होते हैं। तो ये हमारा मसाले का पेस्ट तैयार हो चुका है। पैन में हमने ऑयल को गर्म किया है, इसमें हम सोयाबीन डालेंगे। बीच-बीच में हम इसे चलाते हुए इसे पका लेते हैं। हल्का हल्का जब ये सुनहरा हो जाए तो इसमें हम आलू डालेंगे। तो यहाँ हमने तीन आलू लिए हैं जिसे कि हमने बॉईल करके छील लिया है और इसे काट लिया है। तो उबले हुए आलू भी हमने इसमें डाल लिए हैं और अब इन दोनों को हम अच्छी तरह से भून लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी जो आलू और सोयाबीन है वो हल्के हल्के से भून चुके हैं, हल्का इसमें कलर आ चुका है। इसे हम निकाल लेते हैं। यहाँ हमने कढ़ाई में ऑयल गरम किया है, आधा छोटा चम्मच हमने इसमें जीरा डाल लिया है, एक डाल लिया है इलायची। फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई और खड़े मसाले हो तो उसका यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने दो प्याज डाल लिए हैं जिसे कि हमने इसे इस तरह से रफली काट लिया है। इसे हमें अच्छी तरह से भून लेना है। थोड़ी देर में देख सकते हैं फ्रेंड्स, प्याज हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं और बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है। चलिए अब हम प्याज को निकाल लेते हैं। तो प्याज को निकाल के आप एक प्लेट में रखें ताकि ये जो प्याज है वो जल्दी ही ठंडी हो जाए, क्योंकि हमें इसे आगे ग्राइंड करना है। अब जो बचा हुआ तेल है इसमें हमने थोड़ा और ऑयल डाल लिया है। आधा छोटा चम्मच हमने इसमें जीरा डाला है, हींग डाल लेते हैं और जो हमने मसालों का पेस्ट बना के रखा था उसे हम इसमें डाल लेते हैं। इसे हम एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे ताकि मसाले जो है बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने जब पानी में घोल करके मसालों को यूज़ किया कितनी अच्छी तरह से ये पके हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से ये भून के तैयार हुए हैं और इससे सब्ज़ी का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। अब हम इसमें डाल लेते हैं दो कटे हुए टमाटर।
आप चाहे तो टमाटर का पेस्ट बना करके भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें साथ ही साथ डाल लेते हैं स्वाद अनुसार नमक। टमाटर के गल जाने तक हमें इसे पका लेना है। तो करीब दो मिनट के लिए हम इसे भून लेते हैं। जब तक हमारे टमाटर गल रहे हैं तब तक हम जो हमने प्याज को रखा था ना भून करके, उसी का हम पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो इसे हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेते हैं और मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड किया है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे टमाटर भी अच्छी तरह से गल चुके हैं। इस तरह से अब हम इसे मैश कर लेते हैं ताकि जो टमाटर है ना वो बिल्कुल अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, आप इस सब्ज़ी को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है तो बच्चे भी लंच बॉक्स पूरा ख़त्म करके ही आएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था उसे भी हम इसमें डाल लेते हैं। इस पेस्ट के कारण सब्ज़ी का टेस्ट तो अच्छा आता ही है, ग्रेवी भी जो है ना बहुत ही अच्छी बनके तैयार होती है, काफ़ी गाढ़ी गाढ़ी सी ग्रेवी बन जाती है। तो चलिए इस सबको अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू और सोयाबीन को डाल लेते हैं। तो ये मसालों को हमने एक मिनट तक पहले पका लिया है। अब इसमें फ्राई किए हुए आलू और सोयाबीन हमने डाल लिए हैं। अब इसे भी हम मिला लेते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह से आप सब्जी बनाएंगे ना तो हर बार फिर इसी तरह से आप aloo soyabean ki sabji बना के तैयार करेंगे। ये सब्जी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होती है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही हो तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं। और आप किस शहर से इस रेसिपी को देख रहे हैं आप चाहे तो कमेंट में लिख के बता सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरह से ये मसालों में कोट हो चुके हैं। इसमें हमने गर्म पानी डाला है। अब हम इसे मिला लेते हैं। तो एक से डेढ़ कप आप इसमें पानी डाल सकते हैं या अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अगर आपको लटपटी सी सब्ज़ी चाहिए तो आप इसमें कम पानी डालें, अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए तो ज़्यादा पानी डालें। फ्रेंड्स, हमने चार से पाँच मिनट के लिए सब्ज़ी को अच्छी तरह से पका लिया है और ये हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है फ्रेंड्स। आप इसे गर्मा गर्म रोटी पराठे के साथ सर्व करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी बटन ज़रूर दबाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे किसी नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye.